दोस्तो स्वागत है आपका IPL 2020 का टाइटल जो है पहली बार जीतने वाली है Kings 11 पंजाब की टीम जो है यहाँ पर बन सकती है विजेता IPL 2020 की और इसके पीछे के तीन बहुती बड़े रीजन के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कौन कौन से वो में रीजन है जिसकी वज़े से हम कह सकते हैं कि Kings 11 पंजाब की टीम जो है वो जीत सकती है IPL 2020 का टाइटल और पहली बार इनके नाम यह कप आ सकता है तो काफी इंटरस्टिंग यह वीडियो होगी तो अगर आप भी IPL के फैन कर रहे हैं IPL 2020 का इंतजार तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तो आपको गर लग रहा है कितने परसेंट चांसेज हैं आपर Kings 11 पंजाब के टाइटल जीतने के IPL 2020 के आप अपनी रहे कमेंट कर गर जरूर दे दोस्तो Kings 11 पंजाब की टीम ने काफी कुछ चेंज किया है IPL 2020 के लिए और पिछले साल से ये टीम जो है काफी ज़ादा मजबूत हमें नजर आ रही है अगर हम कमपेर करें इनके पिछले 4, 5, 6 सीजन अगर हम कमपेर करें तो इस साल हमें सबसे ज़ादा मजबूत Kings 11 पंजाब की टीम नजर आ रही है और बहुत ज़ादा चांसेज हैं कि Kings 11 पंजाब की जो टीम है इस साल हमें कुछ करिस्मा करते वे नजर आ जाए चलिए बात करते हैं रीजन की जिनकी वज़े से हम कह रहे हैं कि ये टीम जो है वो बन सकती है चैंपियन IPL 2020 की तो इसके पीछे दोस्तों जो सबसे पहला रीजन है वो है दोस्तों इनका बैटिंग लाइनप या फिर कहें इनके बैट्समेन बहुत ही तगड़ी बैटिंग लाइनप के इनक लेवन पंज़ाब की IPL 2020 के लिए लग रही है और किसी भी टीम से अगर हम कंपेर करें तो इनकी बैटिंग लाइनप जो है किसी भी टीम को टकपर दे सकती है किसी भी टीम को जो है वो पचाड सकती है जहाँ पर केल, राहूल और क्रिस केल हमेशा की तरह ओपन करते वे नज़र आएंगे मायंग का गरवाल है इनके मिडल ओडर में और इनके पास दोस्तों ग्लैन, मैक्सविल है निकलस, पूरन, मंदी, सिंग, सरफराज, कान बहुत ही तगड़े-तगड़े इनके पास फिनिशर भी है तो कमाल की यहाँ पर बैटिंग लाइनप है किंग्स 11 पंचाब की और सबसे पहला रीजन है अगर यह टीम अच्छा परफॉर्म करेगी तो उसके पीछे सबसे बड़ी वज़ा जो है इनकी बैटिंग लाइनप ही होने वाली है जिस तरह की बैटिंग लाइनप है यहाँ पर किंग्स 11 पंचाब की लास्ट यह टीम अपने टॉप ओडर पे काफ़ी जादा डिपेंडनेंट थी रवी चंदन अश्विन भी हमें नमबर चार पर नजर आ जाते थे नमबर पांच पर नजर आ जाते थे लेकिन इस साल इनके पास बहुत हैवी बैटिंग लाइनप है और लोवर ओडर भी इनके पास काफी कमाल का है तो सबसे पहली रीजन है दोस्तों इनकी बैटिंग लेनप जिस तरह की स्ट्रॉंग हुई है ये टीम जो है वो बन सकती है चैंपियन IPL 2020 की बात करें दोस्तों दूसरे रीजन की तो दूसरा बड़ा रीजन है परफेक्ट प्लेइंग 11 का अगर दोस्तों हम इनकी प्लेइंग 11 बनाए परफेक्ट प्लेइंग 11 बनाए तो यहाँ पर हमको नमबर 8 तक जो है वो बैटिंग मिल सकती है नमबर 8 तक बैट्समेन नजर आ सकते हैं वहीं 6-7 बोलिंग आप्शन भी जो है हमें नजर आ सकते हैं तो इस तरह की प्लेइंग 11 जो है वो बहुत ही ज़ादा बढ़िया होती है T20 फॉर्मैट के लिए लास्ट येर दोस्तो हमने देखा था कि Kings 11 पंजाब के पास सिर्फ बोलिंग आप्शन रहते थे जो कि दोस्तों यहाँ पर बोलिंग में भी आप्शन देंगे और बैटिंग में भी आप्शन देने वाले हैं और बहुत ही कम टीमों के पास इस तरह के जो है option है उन में से एक है या पर Kings 11 Punjab की टीम और ये एक और रीजन है कि Kings 11 Punjab की जो टीम है बन सकती है IPL 2020 की champion और बात करें दोस्तों तीसरे बड़े रीजन की तो तीसरा बड़ा रीजन है इनका supporting staff वन अब दा बेस्ट supporting staff है Kings 11 Punjab के पास अनिल कुमले को इन्होंने बनाया है अपना head coach जो कि अपने जमाने में बहुत ही बड़िया खिलाडी रहे हैं कप्तान रहे हैं RCB की टीम को final तक लेकर गए है फिल्डिंग coach इन्होंने बनाया है जोन्टी रोड्स को बैटिंग coach बनाया ह यहाँ पर अनिल कुमले सर ने तो दोस्तों यह है वो तीन बड़े रीजन जिनकी वज़े से हम कह रहे हैं कि Kings 11 पंजाब की जो टीम है इस साल अच्छा परफॉर्म कर सकती है इस साल टाइटल अपने नाम कर सकती है अब देखना है किस तरह का इनका परफॉर्मेंस रहता है क्या जिस तरह का इनका स्कॉड लग रहा है उस तरह का इनका परफॉर्मेंस रहेगा यह एक देखने वाली बात होगी आपको एक लग रहा है क्या दोस्तों यहाँ पर जीच सकती है Kings 11 पंजाब की टीम टाइटल IPL 2020 का क्या यह टीम प्लेयाफ तक जा सकती है आप अपनी र